Hello students, most welcome आपकी अपनी YP computer classes Key To Creative Learning में। This video is related to last minute preparation of section A for ICSE class 10th computer application. This is index video of your preparation. क्या है इस इंडेक्स वीडियो का मीनिंग? यहाँ पर मैं एक नया कॉन्सेप्ट लेकर आया हूँ, इंडेक्स वीडियो। ये इंडेक्स वीडियो कैसे काम करता है और इसका पर्पस क्या है, मोटिव क्या है, उसे हम समझते हैं कि ये क्या है इंडेक्स वीडियो। जैसे बुक में इंडेक्स पेज होता है स्टार्टिंग में, आप अगर मार्केट से एक बुक परचेज करते हो, सबसे पहले हम उसके कंटेंट देखते हैं कि उसमें कितने चैप्टर्स हैं, उन चैप्टर्स के अंदर क्या-क्या है, राइट। और हम पूरा बुक पढ़कर तो नहीं लेकर आते बुक को, केवल हम इंडेक्स पेज पढ़ते हैं, उसके कंटेंट्स को देखते हैं और हमें अच्छा लगता है, then we will purchase that book, right. अब होता क्या है यहाँ पर, ये वीडियो बनाने का मेरा मोटिव ये है कि I think जो आपने प्रीलिम्स दिया, उससे पहले जो पेपर्स दिए, एक प्रॉब्लम तो आपको आता होगा, सभी पेपर्स में आता है कि कल एग्ज़ाम है, आज पूरा डे प्रैक्टिस किया, सपोज टू थ्री डेज़ का हॉलीडे भी है, पूरा प्रैक्टिस किया, अब फोर फाइव आवर्स पहले आप ये सोच रहे हो कि जो भी आपने प्रैक्टिस किया है उसमें से कितना याद है, कितना याद नहीं है, राइट। तो इसका आंसर कौन देगा, क्योंकि सभी बच्चों का अपना अलग-अलग याद करने का तरीका रहता है, राइट। बट इस वीडियो के थ्रू आपको ये आइडिया हो जाएगा कि Section A के लिए आपको क्या याद है, क्या याद नहीं है, राइट। तो दो पार्ट्स में आपको आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स भी पता चल जाएगा और वीक पॉइंट भी पता चल जाएगा, राइट। तो यहाँ पर जितने भी पॉइंट्स हैं जो Section A के लिए कंपलसरी हैं, वो मैं यहाँ पर पार्शियली डिस्क्राइब करूँगा, फुल्ली एक्सप्लेन नहीं करूँगा, राइट। उससे क्या होगा कि आप आ, सोचोगे उसके बारे में कि ये टॉपिक है, इसका आंसर आपको आता है या नहीं आता है। तो वन बाय वन मैं सभी टॉपिक्स यहाँ पर बताने वाला हूँ। अराउंड फोर्टी प्लस में अराउंड फोर्टी फाइव या फिफ्टी टॉपिक्स हैं, और उसको किस टाइप से प्रिपेयर करना है, क्या आपको याद रखना है, वो सब कुछ आपको पता चल जाएगा। तो I think आपको ये पता चल गया इंडेक्स वीडियो का मीनिंग क्या है, लाइक अ इंडेक्स पेज। तो ये वीडियो आपका एक इंडेक्स पेज है, आपको आपके बारे में बताएगा कि आपको कौन से पॉइंट्स याद हैं और कौन से पॉइंट्स आपको याद करने हैं, राइट। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले, ये पॉइंट्स बताने से पहले आ, मैं आपको आ, ये भी बता देता हूँ कि Section A में एक तो थियोरी आता है, right, and output related questions आते हैं और एमसीक्यू आता है। अभी जो 2023 में क्या होगा, आ, यहाँ पर एमसीक्यू क्वेश्चंस आएंगे, राइट। अब ट्वेंटी मार्क्स के एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं, तो वन शॉट एमसीक्यू क्वेश्चंस मैं बनाने वाला हूँ। ऑलरेडी 200, 100 एंड और भी एमसीक्यू क्वेश्चंस अपलोडेड हैं, लेकिन मैं एक वन शॉट बनाने वाला हूँ। ये अभी है नहीं, बट एक दो दिन में आ जाएगा। And one shot theory, one shot output मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। ओके, यहाँ पर आपको टू एंड हाफ आवर जाएगा, यहाँ सिक्स एंड हाफ आवर जाएगा, तो आ, करीब एट आवर्स के अंदर आपका theory and output questions clear हो जाएगा। उसके जो भी बेसिक्स है, आउटपुट को कैसे निकालना है एंड एमसीक्यू क्वेश्चंस भी आपको क्लियर हो जाएंगे। और यहाँ से आपको ये पता चल जाएगा कि एग्ज़ाम से पहले आपको क्या याद है, क्या याद नहीं है। ओके, केवल इतने ही पॉइंट्स नहीं है, आ, इसे रफ करके मैं और पॉइंट्स दूंगा, फिर और पॉइंट्स दूंगा, इस टाइप से चलता रहेगा। ओके, तो सबसे पहला पॉइंट देखते हैं टोकन्स, राइट। टोकन्स, तो आपको टोकन्स पता होना चाहिए कम्प्लीटली, ये टोकन्स क्या होता है। आ, इसे शॉर्ट में आप याद रख सकते हो, किल शॉप, ये एक शॉर्ट फॉर्म है, इनका सबका फुल फॉर्म है। ओके, के फॉर क्या है, I फॉर क्या है, और L S O P. Okay, तो आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज करके जस्ट इनके फुल फॉर्म, और आ, एक पार्ट मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि ये पॉइंट लिखिए और इनके सामने इसका डिस्क्रिप्शन फॉर्म जो भी आपको इससे रिलेटेड चीज़ें पता हैं वो लिखते चलिए, है ना। मेरे साथ आप नोट्स बनाते चलिए और आप देखिए कि आपको क्या याद है, क्या याद नहीं है। तो क्या आपको के फॉर पता है, के क्या है, K for keyword, I for identifier. मैं जानबूझ के चाहूँ तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ और वीडियो में डिस्प्ले भी होगा कि के फॉर क्या है, के I for क्या है, बट मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाला हूँ क्योंकि आपको सोचना है वो चीज़ें। ओके, एग्ज़ाम मुझे नहीं देना है, एग्ज़ाम आपको देना है, तो आपको पता होना चाहिए के फॉर क्या है, कीवर्ड्स, और कीवर्ड्स कौन कौन से होते हैं पता होना चाहिए। ओके, और मैं ओवरली आपको आइडिया देता चलूँगा, जैसे कीवर्ड न्यू हो गया, दिस हो गया, ओके, ब्रेक और फॉर, एल्स, डिफ़ॉल्ट, ये क्या है, कीवर्ड्स में आ जाएगा। एंड आइडेंटिफायर, आइडेंटिफायर में आपका सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है वेरिएबल्स। ओके, उसमें फिर मेथड नेम भी आ जाता है, क्लास नेम भी आ जाता है। ये आइडेंटिफायर के एग्जांपल्स हैं। लिटरल्स में आपकी वैल्यूज़ आती हैं, सेपरेटर्स में आपके सेपरेटर्स याद रखिए कौन कौन से सेपरेटर्स होते हैं, जितने भी ब्रैकेट्स हैं वो एक सेपरेटर में आता है। ओके, कॉमा सेपरेटर में आ जाता है। ऑपरेटर्स में सभी टाइप के ऑपरेटर्स आ जाएंगे, पंक्चुएटर्स में आपके पंक्चुएटर्स आ जाएंगे। तो आप ये देखिए, मेरे नोट्स में इनके सबके डिस्क्रिप्शन फॉर्म्स मिल जाएंगे, मैं यहाँ डिस्क्राइब नहीं कर रहा हूँ, बस आपको ये बताना चाहता हूँ कि टोकन्स की पूरा इन्फॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए एग्जाम से पहले। ओके, उसके बाद आता है डेटा टाइप्स। डेटा टाइप्स में टू टाइप्स के डेटा टाइप्स होते हैं, प्रिमिटिव एंड नॉन प्रिमिटिव, ये आपको पता होना चाहिए। देन फिर प्रिमिटिव में क्या होता है, मैंने क्या किया है, इनके अलग अलग नाम भी दे दिए हैं। कभी कभी क्या है वो प्रिमिटिव की जगह पर अदर नाम से हमें कंफ्यूज कर देते हैं। प्रिमिटिव की जगह उन्होंने प्राइमरी बोल दिया, primary data type, fundamental data type बोल दिया, तो कंफ्यूज हो जाते हैं, राइट। नॉन प्रिमिटिव के भी मैंने काफ़ी नाम यहाँ पर लिख के दिए हैं, लेकिन उससे पहले देखते हैं प्रिमिटिव में मैंने यहाँ पर एक आपको ट्रिक दी है। आ, ये एक्चुअली क्या होता है, एट डेटा टाइप्स होते हैं, एट डेटा टाइप्स प्रिमिटिव की मैं बात कर रहा हूँ। तो उनको टू टू के पेयर में मैंने डिवाइड कर दिया है। बी बी मतलब बिग बॉस <laughs> जो ज़्यादातर स्टूडेंट्स देखते होंगे, मतलब नाम तो सुना ही होगा, नहीं देखा होगा तो आ, ऐसे आप याद रख सकते हो। इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, बुलियन बाइट या byte boolean. S C scanner का सबसे फेवरेट वेरिएबल हम एस सी ही बनाते हैं, कुछ लोग इन बनाते हैं और भी चीज़ें, तो उससे आप याद रख सकते हो। S for sort, C for char. If if और एल्स के प्रोग्राम बनाते हैं तो इफ़ भी uh, हमें पता ही है। तो integer and float D L, यहाँ पर डी एफ नहीं आएगा, सॉरी, ये है डी एल। तो ड्राइविंग लाइसेंस मतलब डबल एंड लॉन्ग। अब मैंने यहाँ पर जो वन टू फोर एट लिखा है ये बाइट्स है, क्योंकि ज़्यादातर एग्जाम में बाइट पूछा जाता है, राइट। इसलिए आपको पता होना चाहिए कि बाइट्स क्या होता है। शॉर्ट्स वीडियो भी मैंने बनाया है इसके ऊपर, तो एक ट्रिक है, इस टाइप से आप याद रख सकते रख सकते हो। ये एट बाइट इसका होता है, इसका फोर बाइट होता है, इसका टू और इसका वन बाइट होता है। अब आपको स्पेशली प्रिमिटिव डेटा टाइप से रिलेटेड क्या क्या याद रखना है, इसके जितने भी रैपर क्लासेस होते हैं वो याद रखना है, रेंज याद रखना है कि इसका बुलियन का क्या रेंज है और इंटीजर का क्या रेंज है। मेमोरी साइज़ तो मैंने यहाँ पर याद करा दिया, राइट। डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ क्या क्या होती हैं वो याद रखिए। अब ये क्वेश्चन मार्क मैं बना रहा हूँ डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ का, राइट, कि डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ क्या होती हैं ये मैं अभी नहीं बता रहा हूँ आपको। आप मेरे नोट्स में जाइए, आपको एक टेबल मिलेगा, उसमें सभी डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ मिल जाएंगी। आपको वहाँ से खुद अपने हाथों से वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू लिखोगे ना, तब एग्ज़ाम में आपको याद रह जाएगा। And wrapper classes, wrapper classes में मैं कुछ पॉइंट बता देता हूँ कि आपको स्पेशली जो याद रखना है वो रैपर क्लास आप याद रखिए इंट का, इंट का रैपर क्लास याद रखना है इंटीजर, ओके। रैपर क्लासेस में फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है। एंड कैर का आपको याद रखना है, कैर का होगा कैरेक्टर। केवल ये दो याद रखिए, बाकी की भी याद रखनी है लेकिन वो अपने आप याद हो जाती हैं। क्यों याद हो जाती हैं? क्योंकि बस फर्स्ट लेटर कैपिटल करना है। जैसे अब बुलियन का बुलियन ही होगा, फर्स्ट लेटर कैपिटल कर दो। बाइट का बाइट ही होगा, फर्स्ट लेटर कैपिटल कर दो। ओके, फ्लोट का फ्लोट होगा, फर्स्ट लेटर कैपिटल कर दो। बट इंट का इंट नहीं होता, इंट का इंटीजर होता है, कैर का कैरेक्टर होता है, इसलिए मैंने ये स्पेशली आपको यहाँ पर दिया। ओके, हम्म, तो यहाँ पर फिर आ जाता है नॉन प्रिमिटिव। अब नॉन प्रिमिटिव हमें याद रहता है, लेकिन प्रॉब्लम क्या हो जाती है नॉन प्रिमिटिव के साथ में कभी कभी वो secondary, user defined, composite, derived data type, अलग अलग नाम देकर हमें कंफ्यूज करते हैं। ओके, या ऑप्शंस में भी अलग अलग नाम आ जाते हैं, तो हमें पता होना चाहिए नॉन प्रिमिटिव के डिफरेंट डिफरेंट नाम क्या हैं। ओके, अब इनके एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं, एग्जाम्पल्स क्या हैं। इसके एग्जाम्पल्स तो पता चल गया, इसके एग्जाम्पल पर क्वेश्चन मार्क जो कि आपको याद रखना है। और जो जो मैं क्वेश्चन मार्क लगाता जा रहा हूँ, आप चाहो तो कमेंट सेक्शन में भी फिल कर सकते हो, वो सबसे बेस्ट रहेगा। कमेंट सेक्शन में ही फिल कीजिए यूज़र डिफाइंड के एग्जाम्पल्स क्या हैं, राइट। देखते हैं आपको कितना पता है। तो इनके क्या करना है, एग्जाम्पल्स याद रखना है। ओके, लिखना है कमेंट बॉक्स में। ओके, एंड फिर आता है हमारे पास method of scanner class. Scanner class के मेथड्स तो आपको Section A के लिए और सेक्शन बी दोनों के लिए याद रखना है। ओके, क्योंकि जब तक ये याद नहीं होगा, अब इसमें भी मैं एक की पॉइंट बना दूंगा कि स्पेशली हम कौन सा जो मेथड है वो याद रहता है, कौन सा याद नहीं रहता। सबसे टॉप पर जो मैंने लिखा है वो है S C dot next dot caret zero. इसे रट लीजिए, याद कर लीजिए, ये कैरेक्टर गेटिंग में हेल्प करता है। जब भी आपको कैरेक्टर गेट करना है आपको ये लगाना है। सबसे कम यूज़ करते हैं इसलिए याद नहीं रहता, या कुछ ना कुछ ब्रैकेट को मिस कर देते हैं या जीरो नहीं लगाते हैं। सो मैनी एरर्स यहाँ पर हम कर देते हैं जो कि नहीं करना है। ये वर्ड गेट करने के लिए होता है और ये सेंटेंस गेट करने के लिए होता है। ओके, ऊपर वाला कैरेक्टर के लिए और ये वर्ड के लिए और ये सेंटेंस के लिए होता है, राइट। फिर आ जाता है पॉइंट्स की वैल्यू डालना है आपको, तो नेक्स्ट डबल यूज़ करना है और नेक्स्ट फ्लोट यूज़ करना है, दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हो। और इंटीजर की जो फैमिली है वो ये है, next byte, next short, next int, next long. Okay, तो नेक्स्ट लॉन्ग में जब भी आप मेथड बताओगे तो आपको ये राउंड ब्रैकेट लगाना है, ये मेथड है। और यहाँ पर ये सेकंड वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल होगा। जब भी मेथड है, वैसे मेथड्स अभी आएंगे तो मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा मेथड्स में कौन सा लेटर कैपिटल करना, कौन सा लेटर स्मॉल करना है। वो ट्रिक ये है, जब भी मेथड का नाम होगा तो first word as it is रहेगा, सेकंड वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल होगा, अगर थर्ड वर्ड है तो उसका भी फर्स्ट लेटर कैपिटल होगा, फोर्थ वर्ड है उसका भी फर्स्ट लेटर कैपिटल होगा। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ यहाँ पर। अब जब ये है तो जैसे एक मेथड है इज़ लेटर और डिजिट, इसमें कितने वर्ड्स हो गए, है ना, काफ़ी वर्ड्स हो गए। अब हमें कैसे याद रहेगा कौन सा लेटर कैपिटल करना, कौन सा स्मॉल करना है। First word as it is रहने दो, सेकंड वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल कर दो, मतलब ये कैपिटल हो जाएगा, इधर ये कैपिटल हो जाएगा, इधर ये कैपिटल हो जाएगा, बस हो गया इज लेटर और डिजिट। ओके, तो ये एक फार्मूला है जिसके बेसिस पर आप कैपिटल स्मॉल, जैसे ही आपको पता चला कि ये कैपिटल हो सकता है, ये सॉरी ये मेथड है, उसमें ये फार्मूला लगा दीजिए। ओके, ठीक है, तो देन यहाँ तक हो गया। फिर पॉइंट सिक्स है एस की, इसका फुल फॉर्म है आ, जो कि आपको पता ही होगा, right, American standard code for information interchange, right. अब यहाँ पर कैपिटल ए टू जेड का 65 टू 90 मैंने लिख कर दिया है, याद कर लेना अगर याद नहीं है तो। और स्मॉल ए टू जेड का 97 टू 122, 0 टू 9 मतलब नंबर को भी नहीं जोड़ा इन्होंने, 0 टू 9 का है 48 टू 57। और एक एडिशनल मैं बता देता हूँ स्पेस का, स्पेस का होता है 32, हो सकता है ये आपको काम आ जाए कहीं पर। ओके, तो इसका 32 होगा स्पेस का, तो ये एस की वैल्यूज़ हैं। एंड then उसके बाद आता है जंप स्टेटमेंट। जंप स्टेटमेंट में आपका आएगा break, continue and return. Return use होता है मेथड्स में, ब्रेक एंड कंटिन्यू यूज़ होता है लूप्स में, और यस, और ब्रेक जो है ओनली जो ब्रेक है वो लूप्स में भी और स्विच में भी यूज़ हो जाता है। तो इस टाइप से मैं क्या कर रहा हूँ, शॉर्ट समरी आपको दे रहा हूँ उन पॉइंट्स के बारे में। अगर आपको इनके डिटेलिंग नहीं पता है, वैसे 50% डिटेल तो मैं ही क्लियर कर रहा हूँ आपको यहाँ पर, बट आपको क्या है एक आइडिया हो जाएगा कि हाँ ये पॉइंट भी देखना है। चलो अब मूव करते हैं एट्थ पॉइंट पर। तो नेक्स्ट पॉइंट में है eight type conversion. Okay, seven points I think आपको क्लियर हो गए। नाउ नेक्स्ट एट पॉइंट है टाइप कन्वर्जन। टाइप कन्वर्जन में आपको मिलेगा इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन और एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन। मैंने यहाँ पर क्या किया है, इम्प्लिसिट एक्सप्लिसिट तो आपको नाम काफ़ी जगह पर मिल गया होगा, लेकिन ये जो नाम है टाइप कॉर्सन ये आपको नहीं मिला होगा, और अगर मिल गया है तो अच्छी बात है। यहाँ पर आपको याद रखना है जो टाइप मतलब इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन होता है उसी का सिनोनिम है टाइप कॉर्सन। ओके, कहीं ना कहीं आपको ये हेल्प कर सकता है। और एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन का जो सिनोनिम होते हैं वो टाइप कास्टिंग है, नैरो टाइप कन्वर्जन। इसे आप narrow type conversion, narrowing type conversion बोल सकते हो, टाइप कास्टिंग बोल सकते हो, एक्सप्लिसिट टाइप कास्टिंग बोल सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर आपको याद रखना है इम्प्लिसिट क्या होता है, एक्सप्लिसिट क्या होता है, राइट। थोड़ा सा मैं डेमो दे देता हूँ। जो ऑटोमेटिक हो जाए वो आपका क्या है, इम्प्लिसिट टाइप कन्वर्जन। जैसे छोटा सा एग्जांपल कि हमने एक int a is equal to ten ले लिया और मैं डबल के अंदर उसे स्टोर करने की कोशिश कर रहा हूँ, double b equal to a. A का वैल्यू बी के अंदर बिना किसी टेंशन के स्टोर हो जाएगा क्योंकि इंट छोटा है, डबल बड़ा है, राइट। एक्सप्लिसिट में क्या होता है, इसका उल्टा हो जाता है कि हमारे पास डबल में वैल्यू है, डबल में a is equal to ten point five है और मुझे इंट में स्टोर करना है, तो इंट छोटा है, राइट। अब बड़ी वैल्यू छोटे में कैसे आएगी, तो उसके लिए आपको कुछ यूज़र इंटरवेंशन लगेगा, ओके, कुछ एफर्ट लगेगा, तो वो जो कन्वर्जन है वो एक्सप्लिसिट में आ जाता है। तो यहाँ पर क्या लिखना होगा, जो हमारा डेस्टिनेशन होता है वही हमें लिखना होता है। ये भी कन्फ्यूजन होता है, कुछ बच्चे यहाँ डबल लिख देते हैं, राइट। तो ये टाइप का कन्वर्जन जो है वो एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन है, टाइप कास्टिंग बोल सकते हैं, नैरोइंग टाइप कन्वर्जन बोल सकते हैं, ओके। तो इसके डेफिनेशंस वगैरह याद कर लेना और, और इसका जो दूसरा नाम है वो स्पेशली याद कर लेना, क्योंकि एमसीक्यूज़ आएंगे, एमसीक्यूज़ में आपको बहुत कंफ्यूज किया जाएगा, उसके लिए डीप नॉलेज बहुत ज़रूरी है। एमसीक्यूज़ हमें इजी लगता है लेकिन उसमें बहुत डीप मीनिंग हमें पता होना बहुत ज़रूरी है। अगर हमें हाफ नॉलेज है तो हाफ मार्क नहीं मिलते, राइट। तो फॉल, फिर पॉइंट नंबर नाइन में आएगा फॉल थ्रू। उसका डेफिनेशन क्या होता है, ये मतलब टर्म क्या है, ये स्विच से रिलेटेड है, स्विच केस से रिलेटेड है। जब किसी स्विच प्रोग्राम के अंदर केसेस में ब्रेक एब्सेंस रहता है, मतलब ब्रेक नहीं है, तो all cases one by one execute हो जाते हैं, उस सिचुएशन को फॉल थ्रू बोलते हैं। तो ये आपको याद रखना है। फिर है boxing, auto boxing. Boxing auto boxing एक ही टर्म है। और दूसरा पॉइंट होता है अनबॉक्सिंग। अब इसकी मैं एक ट्रिक बता देता हूँ कि आपको कैसे याद रहेगा कि ये ऑटो बॉक्सिंग है, ये अनबॉक्सिंग है। यहाँ पर दो पॉइंट्स होते हैं, जो ये भी एक कन्वर्जन ही है एक तरह से, ओके। तो यहाँ पर एक आपको ऑब्जेक्ट ले लेना है और एक लेना है primitive data types, primitive, okay. तो यहाँ पर होगा क्या, नॉर्मली आपको जो चीज़ें मिलेंगी ना, ऑब्जेक्ट से प्रिमिटिव में जाएगा, प्रिमिटिव से ऑब्जेक्ट में आएगा, इसी टाइप का डेफिनेशन मिलेगा। तो ये याद कैसे रहेगा, याद रखने का सबसे मैं एक बेस्ट ट्रिक बता रहा हूँ आपको ऑटो बॉक्सिंग एंड बॉक्सिंग का। ऑब्जेक्ट को मान के चलो it is a box. Object को बस इतना याद रखना है, और जैसे ही ऑब्जेक्ट माइंड में आए तो समझ जाइए ये बॉक्स है, राइट। तो अगर प्रिमिटिव डेटा टाइप को बॉक्स के अंदर लेकर आओगे, कोई भी चीज़ को बॉक्स में रखते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, बॉक्सिंग बोलते हैं। तो conversion from primitive to object that is called boxing, right. तो अगर आप इस टाइप से कन्वर्ट करते हो तो ये बॉक्सिंग हो जाएगा। और ऑब्जेक्ट से अगर प्रिमिटिव में जाते हो, conversion from object to primitive, इसका मतलब आप बॉक्स में से निकाल रहे हो चीज़ों को। बॉक्स में से जब निकालते हैं, जैसे अनबॉक्सिंग के वीडियोस आपने काफ़ी देखे होंगे, तो अनबॉक्सिंग हो गया। तो ऑब्जेक्ट से प्रिमिटिव में जाओगे अनबॉक्सिंग हो जाएगा, प्रिमिटिव से ऑब्जेक्ट में आओगे बॉक्सिंग हो जाएगा, ऑटो बॉक्सिंग हो जाएगा, ओके। ऐसे याद रख सकते हो। फिर आपको नेक्स्ट पॉइंट है टेंथ, जिसमें मैंने कंपाइलर इंटरप्रेटर के बारे में आपको बताया थोड़ा सा कि ये याद कर लेना। Interpreter line by line conversion करता है और कंपाइलर कंप्लीट कोड को एक वन गो में उसे कन्वर्ट करता है मशीन कोड में। यहाँ पर भी दो टाइप के कंपाइलर आ जाते हैं, ऑर्डिनरी कंपाइलर और java कंपाइलर, राइट। अब ये क्या है, थोड़ा सा ये डीप हो जाएगा। ऑर्डिनरी कंपाइलर जैसे सी, सी प्लस, मतलब java के कंपाइलर की बात नहीं हो रही है यहाँ ऑर्डिनरी में। तो यहाँ पर क्या होता है, जो आपका सोर्स कोड होता है वो डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाता है मशीन कोड में, राइट। और java में ऐसा नहीं होता। java में जो आपका सोर्स कोड है वो कन्वर्ट होगा आपका पहले बाइट कोड्स में, ओके, और बाइट कोड कन्वर्ट होता है मशीन कोड में। तो यहाँ पर क्या होगा, जो आपका सोर्स कोड है बाइट कोड में कन्वर्ट होगा, बाइट कोड मशीन कोड में कन्वर्ट होगा। यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट बता देता हूँ आपको, सोर्स कोड बाइट कोड में कन्वर्ट करता है कौन, कंपाइलर, और बाइट कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करता है जेवीएम। तो इस डायग्राम से आप ये भी याद कर लीजिए जेवीएम का क्या फॉर्म है, मतलब क्या वर्किंग है, वैसे वही टर्म आने वाला है। बाइट कोड का आप डेफिनेशन याद करना है, जेवीएम का full form Java virtual machine, IDE integrated development environment. आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में इनकी डेफिनेशंस, सॉरी डेफिनेशंस नहीं ज़्यादा हो जाएगा, uh, इनकी फुल फॉर्म्स तो आप लिख ही सकते हो कमेंट बॉक्स में, राइट। तो ये आपको टर्म्स याद करना है, इनकी डेफिनेशंस एंड ऑल। फिर आता है आपका कंपाउंड एंड ब्लॉक स्टेटमेंट, या तो कंपाउंड स्टेटमेंट बोल सकते हैं, ब्लॉक स्टेटमेंट बोल सकते हैं। कर्ली ब्रैकेट के अंदर जो स्टेटमेंट्स होती हैं, मल्टीपल स्टेटमेंट्स, उन्हें हम क्या बोलते हैं, ब्लॉक स्टेटमेंट बोलते हैं। ओके, मींस कंटेन करना चाहिए, राइट। एक स्टेटमेंट के अंदर दूसरी स्टेटमेंट मिलना चाहिए। अगर एक स्टेटमेंट के अंदर दूसरी स्टेटमेंट मिल रहा है, कंटेन हो रहा है, वो ब्लॉक स्टेटमेंट हो गया। ऑब्जेक्ट क्रिएशन, ये तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ऑब्जेक्ट को बनाना। अब ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए सिंटेक्स है, क्लास नेम लिखना है, ऑब्जेक्ट नेम लिखना है, is equal to new class name, round bracket open close semicolon, ये इसका ऑब्जेक्ट क्रिएशन का रूल है। और एक आप इसका एग्जाम्पल भी ले सकते हो। एग्जाम्पल आपको अपने अपने आपने कौन कौन से ऑब्जेक्ट्स बनाए हैं वो कमेंट बॉक्स में लिखना है, राइट, कि क्या क्या हो सकता है। जैसे student S one equal to new student, right, employee E equal to new employee, comment box में लिखिए। इंस्टेंस वेरिएबल क्या होता है, क्लास और स्टैटिक वेरिएबल एक ही होता है, राइट। लोकल वेरिएबल कौन सा होता है, आर्गूमेंट पैरामीटर्स वेरिएबल कौन से होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। तो आपको क्या करना है, बुक ओपन कीजिए, मेरे नोट्स को ओपन कीजिए, देखिए पैरामीटर्स वेरिएबल कहाँ पर हैं, local variable, class variable, instance variable कौन कौन से होते हैं, ओके। और अगर कुछ पॉइंट्स अगर आपको डायरेक्टली क्लियर नहीं हो रहे हैं, आप मुझे बताइए कि इसका वीडियो कौन सा है। इवन इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं कुछ वीडियोस के लिंक प्रोवाइड करूँगा जो इन टॉपिक से रिलेटेड होंगे। आप जाकर वो लिंक को क्लिक करके आप उसको एक्सप्लेनेशन देख सकते हो। इवन इसका मैं वीडियो लिंक दे दूँगा, ओके, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा इसका एक्सप्लेनेशन कि इंस्टेंस वेरिएबल क्या होता है, लोकल वेरिएबल क्या होता है। अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। ओके, चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। Now next point fifteenth number पर हम आते हैं, जिसमें है variable and their naming rules. आपको वेरिएबल का डेफिनेशन पता होना चाहिए और उनके नेमिंग रूल्स, और जो नेमिंग रूल्स आप वेरिएबल्स के लिए तैयार करोगे वही नेमिंग रूल्स अप्लाई होते हैं। आइडेंटिफायर, आइडेंटिफायर मैं प्रीवियस पॉइंट्स में बता चुका हूँ क्या क्या होता है। क्लास नेम में भी आपको वही रूल लगाना है, मेथड नेम में भी वही रूल लगाना है। Method name means function name, okay, क्योंकि हमें क्लास नेम भी लिखना होता है, मेथड नेम में भी लिखना होता है, वेरिएबल नेम भी लिखने होते हैं। ये आइडेंटिफायर ही हैं और इसमें नेमिंग रूल्स हैं। मैं थोड़ा सा शॉर्ट में बता देता हूँ कि आप नंबर से कभी स्टार्ट नहीं करना है और only A B C D means alphabets होते हैं, नंबर्स होते हैं, and only underscore and dollar sign हम कैरेक्टर के लिए यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो ये शॉर्ट में जो गलतियाँ होती हैं ये आपको पता होना चाहिए वेरिएबल नेमिंग रूल्स में क्या क्या आता है। ओके, वेरिएबल नेमिंग रूल्स में या तो आपका कैपिटल ए टू जेड आ जाएगा, स्मॉल ए टू जेड आ जाएगा और जीरो टू नाइन नंबर्स आ जाएंगे और अंडरस्कोर एंड डॉलर साइन, केवल ये दो सिंबल्स आएंगे। इनके अलावा कोई भी सिंबल है जो हमें लगता है कि सही हो सकता है, जैसे डॉट हमें लगता है कि सही हो सकता है, ये गलत है, ओके, एट द रेट भी ऐसा लगता है कि ये सही है, राइट, बट वो भी गलत है। तो जो भी सिंबल्स हैं वो सभी रॉन्ग हो जाएंगे अगर आपने वेरिएबल नेम में यूज़ किए only underscore and dollar sign. And numbers use कर सकते हैं वेरिएबल नेम में, लेकिन स्टार्ट नहीं कर सकते। Means variable name A one तो हो सकता है लेकिन वन ए नहीं हो सकता। ओके, नंबर से स्टार्ट नहीं कर सकते हो। और एक मज़ेदार बात बताता हूँ कि कुछ चीज़ें हमें अजीब लगती हैं, जैसे एक वेरिएबल नेम बनाया अंडरस्कोर ए, ये अजीब लग रहा है, राइट, तो बट ये वैलिड है। आप अंडरस्कोर से, अल्फ़ाबेट से, नंबर से, सॉरी नंबर से स्टार्ट नहीं कर सकते, अंडरस्कोर से स्टार्ट कर सकते हो, डॉलर से स्टार्ट कर सकते हो, अल्फ़ाबेट से स्टार्ट कर सकते हो, बस नंबर से स्टार्ट नहीं होगा। नंबर आएगा लेकिन सेकंड पोजीशन पे या थर्ड पोजीशन पर आप यूज़ कर सकते हो। तो ये वेरिएबल नेमिंग रूल्स आपको याद कर लेना है, वही आप आइडेंटिफायर के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। अगर वेरिएबल नेम की जगह आइडेंटिफायर नेमिंग रूल्स आ गया तो आपको वही रूल्स लिखना है। ओके, Now convergence of statements. Statements कौन कौन से हैं आपके पास, जैसे इफ़ हो गया, स्विच हो गया, टर्नरी ऑपरेटर है आपके पास, फॉर वाइल do while. तो कौन कौन से कन्वर्जन्स एग्जिस्ट करते हैं और कौन कौन से आते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको टर्नरी ऑपरेटर से ले इफ़ में और इफ़ से टर्नरी में कन्वर्ट करना आना चाहिए। कम से कम एक एग्जाम्पल आप प्रिपेयर कर लीजिए, दो एग्जाम्पल्स यहाँ पर, दो एग्जाम्पल्स आपको यहाँ पर प्रिपेयर करना पड़ेगा। If to switch and switch to if, and यहाँ पर फॉर से वाइल, वाइल से do while, do while से वाइल, वाइल से फॉर और फॉर से do while, do while से फॉर, ये कन्वर्जन आना चाहिए। ये बहुत सिंपल है, कुछ ज़्यादा टफ नहीं है। ओके, कन-, कन्वर्जन्स आपको क्या करना है, बस एक एक एग्जाम्पल आप चाहो तो, आ, क्योंकि मैं तो व्हाट्सअप नंबर अपना डिस्प्ले कर ही देता हूँ, जो भी आपके पास लूप है वाइल का है, आप do while में कन्वर्ट करो, फॉर में कन्वर्ट करके मुझे सेंड कर दो, मैं रीचेक करके आपको ट्रांसफ़र कर दूँगा। ओके, बट ये कन्वर्जन मिस नहीं करना है। इसमें आपके कितने कन्वर्जन्स हो गए, टू वन टू फोर और सिक्स कन्वर्जन्स यहाँ पर हो गए, सिक्स कन्वर्जन्स यहाँ पर हो गए, ट्वेल्व कन्वर्जन्स आपको आ, पता नहीं, यहाँ फोर कन्वर्जन्स हैं, तो टेन कन्वर्जन्स आपको पता होना चाहिए। ओके, एग्जाम से पहले। फिर आ जाता है syntax and examples of all loops. All loops वही हैं, थ्री लूप्स हैं, for while, do while, right. Okay, अब इसी में मैं आपको एक चीज़ और एडिशनल ऐड कर देता हूँ। लूप्स की बात हो रही है तो यहाँ पर ये टू टाइप्स के भी होते हैं, entry controlled loop, entry control loop और exit control loop. Exit controlled loop, exit control में do while, do while is a example of exit control loop क्योंकि उसमें कंडीशन बाद में चेक होती है, और एंट्री कंट्रोल लूप का जो एग्जाम्पल है वो फॉर एंड वाइल है। ओके, तो ये भी आप याद रखिए, टू टाइप्स लूप के होते हैं, एंट्री कंट्रोल और एग्जिट कंट्रोल, ये याद रखना चाहिए। एंड सेकंड सिंटेक्स क्या होता है, एग्जाम्पल अलग होता है, सिंटेक्स अलग होता है। सिंटेक्स में, सिंटेक्स मतलब फार्मूला, तो लूप का फार्मूला क्या होता है, मैं एक आइडिया देता हूँ कि जैसे uh, एक फॉर लूप है आपके पास, तो उसमें आपका initialization, condition, increment, decrement and loop body, right. तो आपको, और मेरे नोट्स में आपको सिंटेक्स मिल जाएगा फॉर वाइल do while का। एंड हम्म, फिर आपको ये भी पता होना चाहिए how many times loop will be executed. ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कोई एक लूप दिया है और आपको बोला जाएगा कि ये कितनी बार एग्जीक्यूट हो रहा है, तो उसमें नंबर ऑफ टाइम्स हमें काउंट करना होता है। ओके, तो इसकी भी आपको प्रैक्टिस करनी है। देन प्रोटोटाइप ऑफ फंक्शन क्या होता है, सिग्नेचर ऑफ फंक्शन, फंक्शन या मेथड।
java में नॉर्मली मेथड बोलते हैं, लेकिन फंक्शन कीवर्ड से भी प्रेजेंटेशन आ सकता है वहाँ पर। Prototype of function, prototype of method, signature of method, definition of function, calling of function क्या क्या होती हैं, ये क्या है कॉलिंग वाली जो भी आप प्रोग्राम लिखते हो उसमें कॉलिंग स्टेटमेंट क्या है, डेफिनेशन स्टेटमेंट क्या है, सिग्नेचर क्या है और आपका प्रोटोटाइप क्या है। ओके, अगर आप इसमें कंफ्यूज हो तो आप इसके लिंक मिल जाएगा, जो जो नेसेसरी पॉइंट्स है जिसे मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता हूँ क्योंकि पूरा टाइम जाता है फिर एक्सप्लेनेशन में। यहाँ पर तो मैं बस आइडिया दे रहा हूँ कि आपको ये पता है या नहीं है। ओके, तो बस अपने आप से पूछना है प्रोटोटाइप ऑफ फंक्शन आपको क्लियर है या नहीं, क्या होता है, एंड सिग्नेचर, डेफिनेशन, कॉलिंग। अगर आपको नहीं पता तो पता करने की ज़रूरत है, राइट। uh, मेरा फंक्शंस के प्लेलिस्ट में कुछ वीडियोस मिल जाएंगे, उससे ये चीज़ क्लियर हो जाएगा। And OOPS principle, OOPS principle में आपका एनकैप्सुलेशन का डेफिनेशन दो तीन लाइन का है, याद कर लो। एब्स्ट्रैक्शन का है, इनहेरिटेंस का है, डेटा हाइडिंग है, पॉलीमॉर्फिज्म है। ओके, और function overloading is a example of polymorphism, ये एक्स्ट्रा याद कर लेना। Function overloading, function overloading is a example of polymorphism. Inheritance को याद रखने का सबसे इजी तरीका है, जब भी दो क्लासेस की बात हो रही हो या एक क्लास का जो फीचर है दूसरी क्लास में यूज़ हो रहा है, इनहेरिटेंस आ जाएगा। प्राइवेट डेटा मेंबर से रिलेटेड कोई वर्किंग हो रही है वो डेटा हाइडिंग से रिलेटेड हो गया। एंड कैप्सुलेशन का याद कर लेना। कीवर्ड्स, कौन कौन से कीवर्ड्स आपको एग्जाम में जाने से पहले याद रहना चाहिए। न्यू कीवर्ड के बारे में पता होना चाहिए, दिस कीवर्ड कहाँ यूज़ होता है उसके बारे में पता होना चाहिए, वाइड कीवर्ड का क्या रोल है वो पता होना चाहिए। मैं बता नहीं रहा हूँ, राइट। आप चाहो तो कमेंट बॉक्स में वॉइड का आप मीनिंग मतलब लिखिए, ओके। कमेंट्स में इस वीडियो के सभी कमेंट्स पढ़ने वाला हूँ। एंड रिटर्न कीवर्ड्स का क्या यूज़ है, ब्रेक का क्या यूज़ है, continue, package, import, static, final, default keyword, right. And और भी कीवर्ड्स हैं, ऐसा नहीं कि केवल यही कीवर्ड हैं, जैसे डू है, वाइल है, फॉर है, ये भी कीवर्ड्स ही हैं। Escape sequence character, next point आ जाता है ट्वेंटी वन, एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर्स या नॉन ग्राफिकल कैरेक्टर्स भी हम इसे बोल सकते हैं। तो अगर आपको नहीं पता स्लैश टी क्या है, स्लैश एन क्या है, स्लैश सिंगल कोट क्या है, slash double quote, double slash slash B क्या है, तो पता कीजिए, फिर नहीं पता तो इससे टैब स्पेस आ जाता है। टू अगर वर्ड आप प्रिंट कर रहे हो उसके बीच में ही लगा दो टैब स्पेस, इससे न्यू लाइन आ जाता है। इस इससे सिंगल कोट, डबल कोट और स्लैश प्रिंट होने में हेल्प करता है। ये बैक स्पेस के लिए यूज़ होता है, है ना। ओके, then java expressions क्या क्या होते हैं, तो इसमें टू टाइप्स के मिलेंगे java एक्सप्रेशंस में, pure expression and mixed expression, या इसे हम इम्प्योर एक्सप्रेशंस भी बोल सकते हैं। तो uh, अगर आपका सेम डेटा टाइप कैलकुलेट हो रहा है, मतलब इंटीजर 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 का कैलकुलेशन हो रहा है, वो तो हो गया प्योर। इम्प्योर या मिक्स्ड एक्सप्रेशंस को हम बोल सकते हैं कि आप इंट का कैलकुलेशन डबल से कर रहे हो, तो एक तरफ डबल हो गया, एक तरफ इंट हो गया, दोनों का कैलकुलेशन वो हो गया इम्प्योर। ओके, नाउ नेक्स्ट पॉइंट है twenty third, library packages. Library packages में मैंने थ्री पैकेज सेलेक्ट किए हैं। java डॉट यूटिल आपको पता होना चाहिए, java dot lang and java dot I O. Okay, java dot util scanner class के लिए यूज, यूज़ होता है, ये आपको पता है। java डॉट लैंग जो है डिफ़ॉल्ट पैकेज है। ओके, जब भी डिफ़ॉल्ट की बात आएगी तो java डॉट लैंग आपको याद आ जाना चाहिए। ओके, और दूसरा रैपर क्लासेस की बात आएगी, रैपर क्लासेस के लिए भी आपको java डॉट लैंग लगता है। ओके, और buffer reader, buffer input stream reader, उसके लिए आई ओ पैकेज लगता है, राइट। ओके, आई होप ये थ्री पॉइंट्स, ट्वेंटी थर्ड तक पॉइंट समझ में आए। नेक्स्ट पॉइंट पर मूव करते हैं।
नाउ नेक्स्ट पॉइंट है टाइप्स ऑफ एरर। ट्वेंटी फिफ्थ है access specifier, constructor, UDF, exception classes, comments in Java, constructs, selection and iterations. Okay, तो इन पॉइंट्स को थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं। तो फर्स्ट वन है, मीन्स ट्वेंटी फोर्थ वन है टाइप्स ऑफ एरर। तो टाइप्स ऑफ एरर में आपका कंपाइल टाइम और सिंटैक्स एरर आ जाएगा। ओके, अ, ये इनका मतलब क्या है, ये दोनों एक ही हैं, चाहे वो कंपाइल टाइम एरर बोलो चाहे सिंटैक्स एरर बोलो। Okay, and, uh, run time error और एक्सेप्शन एरर। ओके, तो कंफ्यूज नहीं होना है। जैसे कुछ बच्चे केवल रन टाइम एरर याद कर लेते हैं, एक्सेप्शन आता है तो कंफ्यूज हो जाते हैं, दोनों का मतलब एक ही है। और लॉजिकल एरर का केवल एक ही नाम है। ओके, तो बस ये है कि कंफ्यूज नहीं होना है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट है एक्सेस स्पेसिफायर, जिसमें आपका पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्टेड आपको याद रखना है। ओके, और उसके बाद है नेक्स्ट आपका कंस्ट्रक्टर। कंस्ट्रक्टर में आपके दो कंस्ट्रक्टर्स आपको मिलेंगे, default and parameterized constructor. Okay, and UDF का फुल फॉर्म आपको पता ही है, यूजर डिफाइंड फंक्शन, उसकी प्रैक्टिस करना है। एंड, uh, एक्सेप्शन क्लासेस में आपके कुछ एक्सेप्शन क्लासेस के नाम है, जिसमें से एक है आपका अर्थमेटिक एक्सेप्शन, इसमें आपका डिवाइड बाय जीरो वाला जो एरर आता है वो। और, uh, ये फिफ्टी फिफ्टी है, मतलब थोड़ा बहुत सिलेबस में है नहीं है, अ, मतलब है ही नहीं, आप थोड़ा एक्स्ट्रा याद कर लीजिए इसे। नंबर फॉर्मेट एक्सेप्शन, जब हम, अ, जैसे आपके, आपका नाम है उसे इंटीजर में कन्वर्ट करेंगे तो ये एरर आएगा, क्योंकि उसे कन्वर्ट नहीं कर सकते। ओके, फिर है array index out of bound exception error. इसमें क्या होता है कि जब आपके पास कोई एरे है, उसका साइज फाइव है और सिक्स्थ पोजीशन से आप डेटा निकालने की कोशिश कर रहे हो तो array index out of bound error आएगा। कमेंट्स इन java में पहला कमेंट है, अ, डबल स्लैश, ये सिंगल लाइन कमेंट होता है। उसके बाद, अ, स्लैश एस्ट्रिक और एस्ट्रिक स्लैश, ये मल्टी लाइन कमेंट होता है। एक और कमेंट होता है जो बाद में आएगा, या फिर आप मुझे बताइए वो कौन सा है। ओके, नाउ कंस्ट्रक्ट्स में आपके थ्री कंस्ट्रक्ट्स आएंगे, सिक्वेंशियल, सिलेक्शन और इटरेटिव। एंड सिलेक्शन में इफ एंड स्विच आएगा। ओके, एंड इटरेशंस में आपका for, while and do while, ये मैंने पहले भी बताया है ऑलरेडी आपको। एंड कंट्रोल स्ट्रक्ट्स स्टेटमेंट्स में आपका selection, iteration and jump statement, और ये आ गया आपका डॉक्यूमेंटेशन कमेंट। जो थर्ड वन है वो डॉक्यूमेंटेशन कमेंट होता है। ओके, देन नेक्स्ट पॉइंट है थर्टी सेवेंथ पॉइंट, जिसमें है ऑपरेटर्स। तो डिफरेंट टाइप से हमारे पास ऑपरेटर्स हैं, arithmetic operator, relation operator, ternary और conditional operator, unary increment decrement operator and logical operator, binary operators, shorthand या कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर्स और असाइनमेंट ऑपरेटर। अब इनके एग्जांपल्स मैं बता देता हूं कि क्या-क्या है। अर्थमेटिक ऑपरेटर्स में आपका plus, minus, divide, modulus and multiply sign आएगा। ओके, जिसमें से आपको ये क्लियर होना चाहिए कि इससे क्या होता है, रिमाइंडर निकालते हैं। ओके, एंड उसके बाद है आपका रिलेशनल ऑपरेटर, जिसमें आपका less than, greater than, less than equal to, greater than equal to, double equal to and not equal to, ये ऑपरेटर्स आते हैं। ये सभी ऑपरेटर किस, कौन, मतलब जो एग्जाम्पल है और जो उनका नाम है, ये आपका लिंक रहना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि किसमें कौन सा ऑपरेटर आता है, क्योंकि इसके बेसिस पर भी वो एमसीक्यू में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ओके, टर्नरी और कंडीशनल ऑपरेटर में आपका ये वाला ऑपरेटर आता है। ओके, इसका सिंटेक्स आपको याद रखना है। इंक्रीमेंट, ये आपका इंक्रीमेंट ऑपरेटर है, ये डिक्रीमेंट ऑपरेटर है, दोनों ही यूनरी ऑपरेटर हैं। एंड ये पॉजिटिव नेगेटिव ये इंडिकेट कर रहा है हमारा यूनरी ऑपरेटर को। ओके, एंड ये भी यूनरी ऑपरेटर हैं। एंड, uh, फिर लॉजिकल ऑपरेटर में हमारा आ जाता है एंड ऑपरेटर और operator and not operator. Okay, and एक चीज और मैं बता देता हूं, अगर आपको पूछा जाता है यूनरी लॉजिकल ऑपरेटर कौन सा होगा, तो वो ये है। ये हमारा क्या हो जाएगा, unary logical operator. Now binary operators. Binary operators में आपके जो है, जैसे ऐसे ऑपरेटर्स जिसमें टू ऑपरेंड्स होते हैं, जैसे ए प्लस बी, तो यहाँ पर जो प्लस है टू ऑपरेंड्स पे वर्क कर रहा है, तो ये बाइनरी ऑपरेटर्स हो गया। तो इस टाइप के ऑपरेटर जिसमें टू ऑपरेंड्स है वो बाइनरी ऑपरेटर में आएगा।
शॉर्ट हैंड में हमारे एग्जांपल्स दिए हैं, plus equal to, minus equal to, modulus equal to, ये सभी अर्थमेटिक विद इक्वल टू, वो सभी कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर में आ जाएगा। इसका फुल फॉर्म है A equal to A plus five, minus का हो जाएगा A equal to A minus five. Okay, तो इस टाइप से आपको ध्यान में रखना है। असाइनमेंट ऑपरेटर में A equal to ten means ten A में असाइन हो रहा है, तो ओनली जो असाइनमेंट होता है ऑलवेज वो राइट टू लेफ्ट होता है। ओके, अगर आपने टेन इक्वल टू ए लिखा तो वो गलत हो जाएगा। वेरिएबल में पॉसिबल है ए इक्वल टू बी लिख सकते हो या बी इक्वल टू ए लिख सकते हो, बट मीनिंग अलग हो जाता है। यहाँ ए का वैल्यू बी में जा रहा है, यहाँ बी का वैल्यू ए में जा रहा है, बट असाइनमेंट हमेशा राइट टू लेफ्ट ही होगा। Okay, and hierarchy of operators या प्रेसिडेंस हम बोल सकते हैं। तो यूनरी अर्थमेटिक ऑपरेटर पहले सॉल्व होता है, उसके बाद बाइनरी ऑपरेटर्स आता है, फिर रिलेशनल ऑपरेटर्स आता है, फिर लॉजिकल ऑपरेटर आता है। तो इस टाइप से ये एक सीक्वेंस है सॉल्व करने का ऑपरेटर्स को, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रेसिडेंस ऑफ ऑपरेटर्स। जितने भी ऑपरेटर्स हैं उनकी प्रेसिडेंस आप और एसोसिएटिविटी वो याद रखना है, वो मेरे नोट्स में मिल जाएगा, वहां से आप याद रखिए। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है ऑपरेंड। ऑपरेंड जैसे अभी मैंने बताया आपको ए प्लस बी अगर आपने किया तो प्लस तो ऑपरेटर हो गया, बट ए और बी क्या हो गया, ऑपरेंड हो गया। ओके, वेरिएबल और वेरिएबल नेमिंग रूल्स ये मैं बता चुका हूं इससे पहले, ये दोबारा रिपीट हो गया है, it's okay. And identifier, types of function, that is the main thing, types of function and way of calling, invoking method and method function and return type of all functions आपको याद रखने हैं। तो अब इनको एक्सप्लोर करते हैं। जैसे प्रेसिडेंस ऑफ ऑपरेटर्स में आपका सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, फिर इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट आएगा, फिर अर्थमेटिक में आपके डिवाइड, मल्टीप्लाई, मॉडुलस, अगर ये एक साथ आते हैं तो लेफ्ट टू राइट हम सॉल्व करते हैं इनको, और प्लस माइनस और is equal to. Okay, ये मेन ऑपरेटर्स का मैंने प्रेसिडेंस बताया, और भी ऑपरेटर्स हैं, सबका आपको याद करना है। ये तो याद रहना ही चाहिए, लेकिन एग्जाम्स के लिए आपको वो भी याद करने हैं जो बचे हुए हैं। ओके, एंड उसके बाद है आइडेंटिफायर के जो एग्जांपल्स होते हैं वो variable, method name, class name, array name, ये सब आइडेंटिफायर के एग्जांपल्स में आ जाता है। टाइप्स ऑफ फंक्शंस में प्योर फंक्शन, इम्प्योर फंक्शंस की डेफिनेशन और उनके एग्जांपल्स याद करना है आपको, दोनों का डिफरेंस आपको याद रखना है। Way of calling, invoking methods में आपके टू टाइप्स के आते हैं, call by value and call by reference, या पास बाय वैल्यू और पास बाय रेफरेंस, ऐसा भी आ जाता है, पास बाय वैल्यू या पास बाय रेफरेंस। ओके, तो अलग अलग है, प्योर इम्प्योर फंक्शन अलग है, call by value call by reference अलग है। पूछने का तरीका आपको देखना है कि किस टाइप से पूछा है, कॉलिंग के बेसिस पे पूछा है तो call by value call by reference है, और टाइप्स ऑफ फंक्शन पूछा है तो प्योर इम्प्योर है, प्योर इम्प्योर एक्सप्रेशंस भी थे java एक्सप्रेशंस, तो कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, एंड, uh, मेथड फंक्शंस, उसके बाद और इसमें कौन-कौन से मेथड एंड, uh, मतलब प्रीडिफाइंड फंक्शंस हैं, स्ट्रिंग्स के आपको मिलेंगे, कैरेक्टर्स के मिलेंगे, एंड न्यूमेरिक फंक्शंस मिलेंगे, मीन्स अर्थमेटिक फंक्शंस मिलेंगे। सभी फंक्शंस का आपको रिटर्न टाइप याद रखना है कि किस फंक्शन का क्या रिटर्न टाइप होता है। ओके, तो नेक्स्ट आपका आएगा कैरेक्टर फंक्शंस। सभी कैरेक्टर फंक्शंस को एक बार देख लेते हैं कि क्या-क्या हैं। अ, सबसे पहला पॉइंट आएगा कैरेक्टर में इज लेटर फंक्शन, फिर is digit function, character dot is digit, character dot is digit और सॉरी इज लेटर और digit, is white space. White space में यहाँ पर एस स्मॉल रहेगा, सॉरी मैंने यहाँ पर कैपिटल कर दिया, वाइट स्पेस में एस स्मॉल है। एंड, uh, फिर इज अपर केस, मैं यहाँ पर ना एक तरीका और बताऊंगा, is lower case to upper case to lower case. वो तरीका क्या है कि किस लेटर को कैपिटल बनाया जाए। अब देखो यहाँ यही कंफ्यूजन है कि हमें कैसे याद रहेगा कि कौन सा लेटर कैपिटल होगा। डॉट के बाद वाला जो नाम है that is a function name. Character का तो सी कैपिटल रहेगा, that is a wrapper class, right, तो वो तो हमें कैपिटल रहेगी रहेगा, उसका प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो फंक्शन का है तो फर्स्ट वर्ड का, फर्स्ट वर्ड के ऑल लेटर्स आपके स्मॉल रहेंगे। जैसे ही सेकंड वर्ड स्टार्ट होगा, थर्ड वर्ड स्टार्ट होगा, फोर्थ वर्ड स्टार्ट होगा, उसका फर्स्ट लेटर कैपिटल कर दो। सबसे बेस्ट है इस फंक्शन को याद रखना। इज लेटर का एल कैपिटल हो गया और का ओ कैपिटल हो गया, डिजिट का डी कैपिटल हो गया। वाइट स्पेस में थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, हमें दो वर्ड लगते हैं जबकि वाइट स्पेस एक ही वर्ड है, इसलिए एस स्मॉल रहेगा, ठीक है। To upper, is upper case, upper अलग है केस अलग है, सी कैपिटल हो गया, यू कैपिटल हो गया, तो इस चीज को ध्यान में रखना है। ओके, तो इन सभी फंक्शंस के तो, और वन मोर थिंग, जहां पर भी इज लगा हुआ है इन सभी फंक्शंस में क्या है, इज है, जहां पर भी इज है उसका रिटर्न टाइप क्या हो जाएगा, बूलियन। एक ये भी चीज आप याद रखिए, जहां इज है वहां बूलियन, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जहां इज नहीं है लेकिन उनका रिटर्न टाइप बूलियन है, वो एक्स्ट्रा आप याद रखिए। To upper case to lower case character function है, ये कन्वर्ट करता है तो इनका रिटर्न टाइप कैर हो जाएगा। तो यहाँ पर इन सबके आपको रिटर्न टाइप और आर्गुमेंट याद रखने हैं। इनके, इनका तो आर्गुमेंट तो सिंपल है, सब में कैर आर्गुमेंट आएगा। ओके, अंदर जो राउंड ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं वो आर्गुमेंट है, इनके रिटर्न टाइप्स रखना है, तो इतना तो बूलियन हो गया और इसका कैर हो गया। ओके, तो ये याद रखिए। फिर है आपके String methods, string methods में to lower case to upper case, function आ गया। यही फंक्शन सबसे डेंजर है। देखने में तो ये बड़े प्यारे और बहुत अच्छे लगते हैं, बट अभी अभी आपने देखा हमने इससे पहले भी to upper case to lower case किया और यहाँ पर भी to upper case to lower case करते हैं। तो दोनों का जो यूज करने का तरीका है वो अलग है। और ये स्ट्रिंग मेथड्स है, इनका रिटर्न टाइप भी, अ, स्ट्रिंग होगा, वहाँ रिटर्न टाइप कैर था, राइट। तो ऐसे आपको थोड़ा सा उ-, उसका वर्किंग याद रखना है, इसका वर्किंग भी याद रखना है। इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया भी है, उसका लिंक मैं दे दूंगा, but be careful about this function, है ना, एग्जाम में बहुत एरर होता है। फिर रिप्लेस फंक्शन है जो, अ, इ-, अ, इस कैर को इस, मतलब इस कैर को इस कैरेक्टर से रिप्लेस कर देगा। ओके, तो जो भी, अ, यहाँ पर ये वाला जो कैर मिलेगा इस कैरेक्टर से वो रिप्लेस कर देगा। एंड रिप्लेस स्ट्रिंग, स्ट्रिंग भी रिप्लेस कर देता है, कैरेक्टर भी रिप्लेस कर देता है। ट्रिम से आपके स्पेसेस रिमूव हो जाते हैं फर्स्ट, अ, स्टार्टिंग एंड लास्ट के। इक्वल्स मेथड है और इक्वल्स इग्नोर केस मेथड है। ओके, कंपेयर टू है और, अ, कंपेयर टू इग्नोर केस भी मेथड है। ओके, वो मैंने यहाँ लिखा नहीं है, वो भी आपको याद रखना है। एंड, uh, लेंथ फंक्शन है, उसके बाद आपका कैरेट फंक्शन है, इसका आर्गुमेंट क्या है, इंट आपको यहाँ पास करना है। ओके, एंड, uh, सब स्ट्रिंग फंक्शन है जिसमें हम एक argument and two argument pass करके उसे यूज कर सकते हैं। कॉन्कैट एक फंक्शन है कॉन्कैटिनेशन के लिए। एटलीस्ट पहले याद रहना चाहिए, फंक्शन के नाम कम से कम याद होना चाहिए, उसका यूज याद होना चाहिए, तभी तो हम programming में यूज कर पाएंगे, है ना। इंडेक्स ऑफ और इंडेक्स ऑफ फंक्शन, इसमें ओनली कैर पास करेंगे और यहाँ पर कैरेक्टर के साथ उसका एक इंटीजर वैल्यू भी पास करेंगे। ये कहाँ से इंडेक्स निकालना है। Okay, and last index of last का इंडेक्स निकालना है उस कैरेक्टर का जो गिवन है। उसके बाद आपका एंड्स विद, इनका रिटर्न टाइप बुलियन होगा, starts with ends with, okay, equals का भी बुलियन होगा। तो काफी फंक्शंस हैं जिनका बुलियन है, किसी फंक्शन का स्ट्रिंग है, किसी का इंट है। आपको क्या करना है, सबके रिटर्न टाइप याद करना है और आर्गुमेंट टाइप याद करना है, एग्जाम्स में आता है, और उनकी वर्किंग याद रखनी है। ओके, लेंथ का मैंने स्पेशली ये एरो बनाया, लेंथ आपको इस टाइप का लेंथ भी मिलेगा। ओके, ये राउंड ब्रैकेट का मिलेगा, यहाँ पर राउंड ब्रैकेट नहीं है तो ये यूज होता है एरे के अंदर, है ना, गेट एरे लेंथ। अगर आपको एरे का लेंथ निकालना है तो ये यूज होगा, स्ट्रिंग का लेंथ निकालना है तो ये यूज होगा। ओके, आई थिंक समझ में आ गया होगा। एंड फोर्टी नाइन्थ पॉइंट है maths function, means arithmetic functions या न्यूमेरिक मेथड्स बोल सकते हैं, जिसमें फर्स्ट है एबीएस, फिर एस क्यू आर टी, उसके बाद आएगा पाव, फिर round and range, okay, and उसके बाद है max, min, random and ceil, floor, और मैथ डॉट लॉग। अब इसका आउटपुट में नहीं आएगा, केवल नाम याद रखो। ओके, देन, uh, इनके भी आपको क्या करना है, रिटर्न टाइप और आर्गुमेंट याद करने हैं। तो इनके रिटर्न, अब देखो मैं यहाँ लीक नहीं कर रहा हूँ इनका रिटर्न टाइप क्या है। वैसे रिटर्न टाइप एक सेपरेट वीडियो है रिटर्न टाइप पर, है ना, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। मैं क्यों नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि जितना जल्दी मैं बता दूंगा ना उतने माइंड में से आपका निकल जाएगा, इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ। ओके, तो आप मतलब ट्राई तो करोगे एटलीस्ट कि इसका रिटर्न टाइप्स क्या हैं। तो जितना आप ट्राई करोगे, उसे वर्किंग करोगे तो आपको याद रहेगा। ओके, बस यहाँ से वही है कि आपको पता चल जाएगा कि क्या आपको याद करना है, क्या याद नहीं करना है। फिर है most important part, differences between following. तो यहाँ पर काफी मैं डिफरेंसेस बताने वाला हूँ, ये सभी डिफरेंस आप याद रखिए। सबसे पहले है कंपाइलर इंटरप्रेटर में डिफरेंस याद करना है, POP process oriented programming, object oriented programming में डिफरेंस याद करना है, क्लास एंड ऑब्जेक्ट में डिफरेंस याद करना है, base class, super class, derive class, sub class में डिफरेंस याद करना है, एस्की एंड यूनिकोड और string literal and character literal में डिफरेंस क्या है, pre increment and post increment में डिफरेंस क्या है। Okay, and implicit conversion, explicit conversion and pure, pure function को हम एक्सेसर मेथड भी बोलते हैं या एक्सेसर फंक्शन भी बोलते हैं, इम्प्योर को हम म्यूटेटर फंक्शन भी बोलते हैं। तो ये भी आपको उसके सिनोनिम भी याद रखने हैं। एक्चुअल पैरामीटर, फॉर्मल पैरामीटर में डिफरेंस याद करना, call by value, call by reference में इंस्टेंस वेरिएबल क्या होता है, non static variable, class variable, static variable, इनमें डिफरेंस याद करना है। ओके, कंपाइलर में आपका ऑर्डिनरी और java कंपाइलर आ जाएगा, वो आपको पता होना चाहिए। एंड कैरेक्टर लिटरल में आपका integer, floating, boolean, character, string literal, इतने लिटरल्स होते हैं। एंड uh, आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा में लेंथ और लेंथ में डिफरेंस पता होना चाहिए, अभी अभी मैंने बताया आपको। ओके, एंड उसके बाद है आपका कंस्ट्रक्टर एंड मेथड्स में बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद होना चाहिए। Primitive and composite data type में डिफरेंस क्या होता है, स्विच एंड इफ एल्स में difference, and if else and ternary statement में difference, for for loop and while loop, okay, while loop and do while में difference, difference between char and string, and equals and compare to में difference, private and protected, searching and sorting, linear search and binary search, sort and search, एक ही है ऊपर रिपीट हो गया है। ओके, एंड, uh, then extra में आपका स्विच एंड टर्नरी में आप डिफरेंस याद रखिए, और, uh, फॉर एंड do while में difference, and equals ignore case में difference, public, public private protected तीनों में डिफरेंस, ये एक्सेस स्पेसिफायर है। Okay, and, uh, instance variable, local variable, class variable में difference, scanner and system class, is upper case to upper case में difference, ordinary variable array variable में difference, and is equal to double equal to, char at and index of, replace and reverse function, rint and round function, break, continue and return में डिफरेंस, एंड इसमें एक और चीज ऐड कर दो, सिस्टम डॉट एग्जिट जीरो, क्योंकि ये एक जैसा साउंड करते हैं। System dot exit zero and break, right, and, uh, index of and last index of, entry control loop और एग्जिट कंट्रोल लूप कौन कौन से होते हैं और उनके examples, to upper case method, character dot to upper case and S dot to upper case. अब देखो मैंने बताया था ना कि टू अपर केस बहुत प्यारा फंक्शन है लेकिन बहुत डेंजर हो जाता है, ये स्ट्रिंग का है, ये कैरेक्टर का है। ओके, मैं हर तरीके से आपको फुल नॉलेज देने वाला हूँ इसमें। एंड, uh, तो ये टोटल डिफरेंसेस हैं 35। ओके, यहाँ तक 26 हो गए, 27, 28, 29 एंड 30, 31, 32, 33, 34, 35। तो टोटल डिफरेंस 35 है। इसका मतलब है आपके कितने टर्म्स हो गए, 70 टर्म्स हो गए। तो अगर आप डिफरेंस में 35 डिफरेंस याद करते हो, जो कि कम, आ, है, मतलब बोलने में कम लग रहा है, बट आपके टर्म्स कितने याद हो जाएंगे, 70 टर्म्स याद हो जाएंगे। अगर मैं ये बोलता हूँ देखो ये फॉलोइंग टर्म्स याद करो, 70, अ, नाम की लिस्ट दे देता हूँ, तो आप जब याद करोगे आपको लगेगा अरे 70 टर्म्स याद करने हैं। ओके, तो नॉर्मली क्या है कि आपको, अ, और जब क्वांटिटी कम होता है तो याद करने में मजा आता है। तो अगर अपने मन से हम माइंड में ये रखते हैं कि 70 डिफरेंसेस तो याद करने हैं, ऑटोमेटिकली आपका 70 टर्म्स याद हो जाएंगे। ओके, मतलब, अ, छोटा पैकेट बड़ा धमाका एक तरह से। तो 35 दिमाग में रहेगा लेकिन 70 टर्म्स ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे। तो ये फायदा है डिफरेंसेस याद करने का। ओके, तो मुझे कमेंट करके बताइए ये मेरा इंडेक्स वीडियो कैसा लगा, अ, इसका Section A की प्रिपरेशन के लिए। और श्योरली आपको आपके वीक पॉइंट पता चल जाएंगे इस वीडियो के बाद कि आपको कौन से पॉइंट आते हैं, कौन से पॉइंट नहीं आते हैं, या कितना आपको 50% आता है, 80% आता है, कितना आता है, ये आपको क्लियर हो जाएगा। एंड then जो नहीं आता है उस वीडियो को देखिए या मुझे कमेंट करके बताइए, या फिर उसे कहीं ना कहीं से कवर करने की कोशिश कीजिए। ओके, मेरे नोट्स में वैसे सब कुछ मिल जाएगा आपको। ओके, तो और मेरे नोट्स को लेने का आपको पता ही है, हाई वाईपी और class 10th सेंड करना है आ, मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आपको मैं ये फाइल सेंड कर दूंगा। इवन ये फाइल भी मैं आपको सेंड कर दूंगा। आपको बस क्या करना है, हाई वाईपी सेंड करना है। Okay, thank you so much.